ये है आरजे मीडिया और आप देख रहे हैं यूज अभी अभी ख़बर तहकिकात हकिकत सहारनपुर गंगोह ब्लॉप के गाव शकरपुर निवासी व्यक्ति जो विकलांग है उसकी नाबालिग लड़की को आरोपी यूवक पुर्शोत्तम पुत्र सतीश निवासी मच्छरॉली बहला फुसला कर ले गया जो अब तक बरामद नहीं हुई है थाने में एप्लिकेशन देकर कार्यावाही की मान की है प्रार्थी का कहना है कि 20 तारीक में जब एसपी सिटी राजेश कुमार गंगोह थाने में आये हुए थे उनको भी पूरे मामले से अवगत कराया गया था जिस पर उन्होंने आश्वासन दिया कि जल्दी लड़की को बरामत कर लिया जाएगा लेकिन अब तक लड़की का कोई सुराग नहीं मिला परिवार वालों ने प्रैस कॉन्फरेंस कर बताया कि यदि सोमवार तक अगर लड़की का पता नहीं चला तब मंगलवार को हम थाने में आत्मदाह करेंगे जिसका जिम्मेदार प्रशासन जरम प्रैस ऐस्पी अरजी को यह थाना देक्स्तेग्स मेरे से जी कभिनु गरता है शाम को मिल जाएगी कदी का कल मिल जाएगी कोई थाने में कोई मेरे लिए कारवाई नहीं की जारी जी मैं अपनी लड़की को बरामत करवाना चाहता हूँ सर मच रूली क्या है जी परसुत्तम लड़की का नाम है बाप का नाम सतीस है जी माता का नाम ममता है जी कोई ठारीर देर की जी कोई ठाने से कोई कारवाई नहीं हो रही जी सर यह आज लगबग 17 तारिक की बात है सर कोशी सिया करता हूं जी जो परसासन मेरे लिए कुछ मेरा इंसाम दौता है और नहीं तो जी मैं परसासन के अपने थाने गंगो जाकर मैं अपनी हत्या करना आजी मंगलवार को जी मेरा नाम नीलम है लड़की पंदरा दिन चोदा दिन होगे हमारे घर से गायब है मेरे भाई और घर पर भी नहीं थे और हम यह बात पुलिस थाने SSP और DSP सब जगह घूम आई परसासन हमारा कोई हैल्प नहीं कर रहा है यह मेरी भावी है और यह मेरा भाई विकलांग है हम दिन उसके लिए इतने तड़ब रहा है और सासन भी हमारी कोई मदद नहीं कर रहा है हमारा गाउन सकरपूर है सकरपूर सांकरोर के रहने वाली हैं और यहां से सारनपूर लखनाव कहीं कहीं तक के दके खाए लड़का मचरोली का रहने वारा पूरा एड्रस लड़की के आदार कार्ड ना वाली के हमारी लड़की है आदार कार्ड पसर मार्शीट वगएरा सब ले रहें स्सपी के दे रखिया हमने तब भी हमारी कोई सुनवाई नहीं होई